नमस्कार दोस्तों, perfect growth में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली बेसिस पे नई नई वीडियो लेके आते रहते हैं। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे AVT natural company के बारे में, ठीक है। और यह कंपनी करती क्या है बेसिकली हम उसके बारे में भी बात करेंगे, थोड़ी डिटेल बाय बात करेंगे, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, आखिर तक बने रहिए, ठीक है। और ये भी बता देता हूँ हम इसमें क्या क्या देखेंगे। देखिए, हम जब मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ, हम थोड़े से इसके बारे में बात करेंगे, थोड़े की फंडामेंटल देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि मतलब ये कंपनी काम क्या करती है, मतलब वो ज़्यादा इंट्रोडक्शन ही होगा, ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि ये कंपनी बेसिकली ज़्यादा कामों में इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे इसके पीएनएल और क्वार्टर ऑन क्वार्टर और बैलेंस शीट, और इसके बाद टेक्निकल। लास्ट में हम टेक्निकल देखेंगे, मतलब लास्ट में टेक्निकल क्या कहाँ एंट्री लेनी चाहिए और कहाँ नहीं। तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं अभी ये स्टॉक 97 पर ये ट्रेड कर रहा है, ठीक है। और इसके देखिए वन ईयर की बात करोगे तो स्टॉक ने कोई भी रिटर्न नहीं दिया है। एक साल में देखिए इस स्टॉक ने बिल्कुल रिटर्न नहीं दिया है, ठीक है। वो स्मॉल कैप कंपनी है, ये भी याद रखिए आप, ठीक है। इसका मार्केट कैप भी हम देखेंगे, और वहीं आप पाँच साल में देखोगे तो 118% की इस कंपनी ने रिटर्न दी है। अब बात कर लेते हैं इसके कुछ की फंडामेंटल की। की फंडामेंटल में आप देखोगे तो मार्केट कैपिटल देखोगे इसका 1480 करोड़ का मार्केट कैपिटल है, और करंट प्राइस हमने देख ली 97.4 पर ट्रेड कर रहा है। और स्टॉक की पी की बात करोगे तो 16 का है और इंडस्ट्री पी 40 का है, यानी अंडर वैल्यू स्टॉक है ये, ठीक है, अभी इसके हिसाब से तो। और आर ओ सी आर ई बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है मुझे इसका, ठीक है। बुक वैल्यू 26 की, यानी 26 की बुक वैल्यू के हिसाब से मतलब दो गुना या तीन गुना ये स्टॉक, तीन गुना आपको आ, ये लगभग चार गुना आप कह सकते हो ये अपनी बुक वैल्यू से ज़्यादा ट्रेड कर रहा है। फेस वैल्यू देखोगे तो एक रुपये है, डिविडेंड भी देती है वन परसेंट का, और 136 का इसका हाई है। और डेट की बात करोगे तो 98.4 करोड़ का डेट है, और डेट टू इक्विटी देखोगे तो 0.24 का है, ठीक है, यानी कह सकते हो आप 25% इस पे डेट है, 24%। बट इस डेट में आपको पता है इसमें लीज भी जो उन्होंने कोई अगर प्लांट लीज पे लिया तो वो भी शामिल होगा, लॉन्ग टर्म भी शामिल होगा और शॉर्ट टर्म भी शामिल होगा, ठीक है। ये तीनों चीज़ें इसमें आपको देखने को मिलेगी। और लास्ट ईयर प्रॉफिट देखोगे तो लगभग कंपनी ने 92.3 करोड़ का कमाया था। ईपीएस की बात करोगे तो कंपनी ने छह रुपये पर शेयर ये कमा के देती है। और पैक रेशियो के हिसाब से ये कंपनी लगभग अंडर वैल्यू है, 0.61 का पैक रेशियो है। पैक रेशियो आपको मैंने बताया कितनी बार वही होता है कि मतलब इसका पैक रेशियो अगर जिस कंपनी का एक है तो ना वो कंपनी ओवरवर्ड जोन में है, ना ही अंडर वैल्यू है, ठीक है, आ, ना हाई वैल्यूशन है उसका, तो ये होता है, मोटा मोटी आप समझ सकते हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ये कंपनी कौन से कौन से कामों में इन्वॉल्व है। तो आप देख सकते हो यह कंपनी सिर्फ ज़्यादा नहीं, ये जो आपने देखा होगा जो कलर्स होते हैं ना, आ, कोई फ्लूइड में आ, कलर्स डालने का काम करती है। आप देखते हो ना कोई चीज़ है, कोई खाना है या कोई प्रोडक्ट है, तो वो अभी कोई कोई पिंक कलर का जो आप पापड़ वगैरह खाते हो तो वो पिंक कलर के वो जो उस ये उसका काम करती है। तो आप यहाँ देख सकते हो, देखिए इसका जो खुद का प्रोडक्ट भी है तो ये कलरिंग एंड पोलिट्री पिगमेंटेशन ये इसका काम करती है, ठीक है। और जो स्वाद वगैरह होता है उस चीज़ के ऊपर भी ये काम करती है। जैसे मिर्ची में आपको लाल कलर ज़्यादा देखने को मिलता है तो वो एस टाइप के नेचुरल प्रोडक्ट बनाती है ये कंपनी, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं, आप यहाँ देख सकते हो ये मैंने आ, इसके पीएनएल की बात कर लेते हैं। अब पीएनएल देख लेते हैं, ठीक है। ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर पीएनएल है, ठीक है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर पीएनएल में आप देखोगे, हम ज़्यादा नहीं देखेंगे अभी, इसके रिजल्ट आए नहीं है दिसंबर क्वार्टर के, तो हम सितंबर और दिसंबर दो ही चीज़ देखेंगे। आप यहाँ देख सकते हो सितंबर 160 करोड़ था, जो कि लास्ट ईयर था 135 करोड़ का, यानी काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हाँ जून का, तो जून के हिसाब से और ईयर ऑन ईयर के हिसाब से काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, ठीक है। यानी कंपनी ने सेल्स बढ़ती हुई देखने को मिल रही है, बट बहुत स्लो रेट स्लो ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब दिसंबर का देखिए 148 करोड़ है, ठीक है। तो आप एक मान के चल सकते हो स्टॉक के रिजल्ट अच्छे आएंगे, यानी बहुत ही ज़्यादा अच्छे आएंगे, अच्छे नहीं बहुत ही ज़्यादा अच्छे, आ, बहुत ही ज़्यादा का मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब कि डबल हो जाएगा, तो मतलब ये गिरेगा नहीं स्टॉक, ठीक है। ये कहने का मतलब ये है मेरा। और मार्जिन्स देखोगे तो मार्जिन्स देखिए ट्वेंटी प्लस है सितंबर का, तो आप मान के चल सकते हो अठारह या उन्नीस के करीब ऐसा इनका मार्जिन देखने को मिल सकता है। हो सकता है बाईस भी हो जाए, वो हम इस कंपनी के रिजल्ट आने पर ही पता चलेगा, ठीक है। आप प्रॉफिट देख लेते क्या इसी रेट में बढ़ रहा है प्रॉफिट, यानी जैसे ये सेल्स बढ़ रही थी क्या उसी ग्रोथ में प्रॉफिट है। तो आप यहाँ देखोगे इनके यहाँ पे इनका प्रॉफिट डाउन होता हुआ देखने को मिला है, एंड बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बात कर लेते हैं डायरेक्ट पीएनएल की। पीएनएल में देखेंगे ईयर ऑन ईयर अगर ग्रोथ है ना तो काफ़ी अच्छी चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। 2018 से देख लीजिए, 2018 में 318 करोड़ इस कंपनी ने सेल्स की थी, वहीं 2019 में 339 करोड़ की सेल्स की थी और मार्च 2020 में तीन सौ थ्री नाइन सिक्स करोड़ की सेल्स की है। और 2021 में देखो चार सौ पिचासी और 2022 में 559 और अभी की बात करोगे तो पाँच सौ सत्तासी करोड़ टीटीएम में दिखा रहा है, ठीक है। और इस बार सबसे ज़्यादा हाई है इनका मार्जिन, ऑपरेटिंग प्रॉफिट इस बार देखोगे तो सबसे ज़्यादा ही देखने को मिल रहा है 22% का, यानी कंपनी काफ़ी अच्छे से तरी, अच्छे तरीके से ग्रो कर रही है, ठीक है। अब देख लेते हैं क्या नेट प्रॉफिट देखोगे तो नेट प्रॉफिट भी आपको उसी फेज में देखने को मिल रहा है। देख लिए 21 करोड़ 34 हुआ, फिर उसके बाद 45 हुआ, 73 हुआ, 92 करोड़ हुआ, यानी नेट प्रॉफिट गिरता हुआ आपको नहीं देखने को मिल रहा, ठीक है। और डिविडेंड भी देती है इक्कीस परसेंट करीब, यहाँ पर आप देख सकते हो इक्कीस परसेंट बारह परसेंट। हम बात करते हैं सी ए जी आर की, ठीक है। यह आपको आ, कितना ज्ञान करके देती है सी ए जी आर, तो देखिए एक साल की बात करोगे तो चौदह परसेंट का इसका सी ए जी आर है, ठीक है।
एवरेज एक साल का देखो चौदह परसेंट है, पाँच साल का देखोगे तो सोलह परसेंट की रेट से इसने आपको गेन करके दिया है और दस साल की बात करोगे तो लगभग उन्नीस परसेंट का इसने आपको सी ए जी आर गेन करके दिया है। और सेल्स ग्रोथ की बात करोगे तो वो भी आपकी काफ़ी अच्छी यहाँ देखने को मिल रही है। बस यहाँ पे टीटीएम में थोड़ा सा कमज़ोर इनका देखने को मिला है, ठीक है। टीटीएम में नौ परसेंट है, बाकी दस साल में भी आपको नौ परसेंट ही देखने को मिल रहा है। बाकी जो तीन और पाँच साल देखने को मिलेंगे बहुत अच्छे देखने को मिल रहा है। अब बात करें तो प्रॉफिट ग्रोथ की, तो प्रॉफिट ग्रोथ भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है डबल डिजिट में, बट आपको थोड़ा सा निराशा देखने को मिलेगी। हाँ, यहाँ इसके जो एवरेज टेन ईयर्स की आप प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो तीन परसेंट है, यानी जो थोड़ी सी निराशा कर सकती, निराशा कर, निराश कर दिया आप लोगों को। बाकी पाँच और तीन साल में तो बहुत अच्छा इस कंपनी ने करके दिया है, ठीक है। आरओई देख लेते हैं। आरओई देखिए, आरओई हमने देख लिया, देखा तो पहले भी था, बट आप यहाँ देखो डबल डिजिट में आरओई है, काफ़ी अच्छा आरओई देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं बैलेंस शीट की। अब बैलेंस शीट में देखोगे, देखिए कंपनी पे कर्ज कितना है, 98 करोड़ का, मैंने बोला था आपको। अब चेक कर लेते हैं इसमें कौन कौन सा कर्ज है। तो मैंने आपको बोला था देखिए शॉर्ट टर्म कर्ज भी देखने को मिलेगा जो कि 82 करोड़ का है, ठीक है, मैंने पहले ही बोला था। और लॉन्ग लॉन्ग टर्म देखोगे तो लगभग 13 करोड़ का है, और लीज पे देखोगे तो लगभग तीन करोड़ का, यानी जैसे कि मान लीजिए इन्होंने कोई प्लांट लगाया तो उस पर कोई ज़मीन ली होगी लीज पे, ठीक है। और शॉर्ट टर्म है तो अपने प्रोडक्ट को वगैरह का अपने बिजनेस बढ़ाने के लिए इन्होंने लोन लिया होगा। और लॉन्ग टर्म की बात करते हैं तो यानी लॉन्ग टर्म में भी उसी के लिए लेते हैं, ठीक है, कोई लॉन्ग पर्पज़ हो अपने बिजनेस को थोड़ा एक्सपेंड करना हो तो उसके लिए भी लोन लेते हैं, ठीक है। और आप रिजर्व देख लेते हैं कंपनी के पास रिजर्व कितने पड़े हैं। आप रिजर्व देखोगे 389 करोड़ के इस कंपनी के पास रिजर्व पड़े हैं, ठीक है, जो कि काफ़ी अच्छे हैं। अब बात कर लेते हैं इसके फिक्स असेट्स की। फिक्स असेट्स में आप देखोगे 78 करोड़ की इनकी फिक्स असेट्स पड़ी है, ठीक है। अब देख लेते हैं फिक्स असेट्स में कौन कौन सी है, ठीक है। आप जब भी कभी बैलेंस शीट देखें तो लैंड हमेशा देखिए, ठीक है, बिल्डिंग हमेशा देखिए, और इनकी इंटेंजिबल असेट्स हमेशा देखिए। बीसीजी में क्या हुआ था, इंटेंजिबल असेट्स इन्होंने बहुत ज़्यादा दिखा दी थी, ठीक है, जो अभी बाईस तेईस अट्ठाईस के करीब ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अब देख लेते हैं, देखिए लैंड की बात करोगे तो तीन करोड़ तीन करोड़ तिहत्तर लाख की पड़ी है, और बिल्डिंग की बात करोगे तो चौबीस करोड़ की है, ठीक है। और इंटेंजिबल एसेट्स भी इनकी अब बढ़ती हुई देखने को मिली है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम इसके इन्वेस्टमेंट की। तो इन्वेस्टमेंट कंपनी ने कर रखा है थर्टी नाइन करोड़ का, जिससे इनको इंटरेस्ट मिल, वो जो भी इनको कैपिटल गेन मिलता है, ठीक है। और इसके बाद आप देखोगे वर्किंग कैपिटल भी है कंपनी के पास एक करोड़ की, ठीक है। अब बात करते हैं अदर असेट्स में। देखिए कुछ कुछ शब्द हैं, मैं उसके बारे में भी आपको डिफाइन करते चलूँगा, जैसे कैश इक्विवेलेंट हो गया और कैश फ्लो हो गया, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है ये भी आप समझते चले, ठीक है। तो थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, आप हाँ तो बने रहिए। देखिए अब यहाँ कैश इक्विवेलेंट कितना है, तीस करोड़ का, ठीक है। और वहीं आप लोन एडवांस की बात करोगे तो तीन करोड़ का कंपनी ने लोन भी दे रखा है, ठीक है। अभी कैश इक्विवेलेंट क्या होता है, जैसे इसमें आपके या अगर कंपनी जैसे इन्वेस्ट भी कर रखा है, सिक्योरिटीज भी खरीद रखी है, ठीक है, जो कैश के समान हो, कैश तुल्य हो, ठीक है, कैश के समान हो, जैसे गोल्ड, अगर आप गोल्ड किसी भी सुनार को देखो वो आपको पैसा देगा, ये कैश के समान है एक तरह से, ठीक है। जैसे सिक्योरिटीज हो गए, बॉन्ड हो गए, ठीक है, ट्रेड भी बॉन्ड हो गए, किसी जैसे डेटर्स हो गए, तो क्या है, जैसे डेटर्स में आप देखोगे बी आर हो गए, ठीक है, तो ये चीज़ होती है कैश इक्विवेलेंट, ठीक है। और कैश फ्लो क्या होता है, ओनली कैश होता है जो आपके हाथों में है, आपकी बैंक में, ठीक है। तो ये अंतर होता है दोनों में, ये भी बात आप याद रखें, ठीक है। और अब देख लेते हैं इस कंपनी के, अब हमने ये सारी चीज़ देख ली तो यानी आप कह सकते हो बैलेंस शीट तो काफ़ी अच्छी है कंपनी की, ठीक है, ज़्यादा कर्ज भी नहीं है। अब बात कर लेते हैं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की, तो देखिए कैश सॉरी कैश फ्लो की तो जीरो है कैश फ्लो। अब बात करते हैं, आप डेटा डेज की देखोगे तो लगभग कितना सिक्सटी सेवन कर सिक्सटी सेवन जो घटकर पहले सेवेंटी सेवन था, काफ़ी अच्छा हो गया है डेटा डेज। इन्वेंट्री डेज इनका दो सौ तिरसठ, ये थोड़ा सा कम हो जाए ना, लगभग आप कह सकते हो वन फोर्टी डेज जो कि दो हज़ार ग्यारह में था, तो इस कंपनी के लिए काफ़ी अच्छे अट्रैक्टिव पॉइंट हो सकता है, ठीक है। और आप यहीं वर्किंग कैपिटल आप देखोगे तो लगभग वन सेवेंटी फोर डेज है, तो ये धीरे धीरे कम हो रहा है। अब बात कर लेते हैं पोर्टफोलियो की, ठीक है। आप देखिए पहले यहाँ पे इनके पास थी 74.96% की होल्डिंग थी, जो इन्होंने बढ़ाकर वो 0.04 भी थी ना, वो भी इन्होंने नहीं छोड़ी पब्लिक के लिए, ठीक है। अब आया है एंट्रीज की बात करोगे तो एफ I S और डी I ने दोनों ने अब एंट्री कर दी है, ठीक है। बाकी चौबीस पॉइंट नाइन परसेंट पब्लिक के पास है। देखिए जब तक F I S D I इसमें पूरी तरह हावी नहीं होते, ठीक है, मतलब इनको आने से पहले आपको इन्वेस्टमेंट करना होता है किसी भी कंपनी में, ठीक है। अगर उनकी नज़रों में चढ़ गई फिर तो कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है, तो वो स्टॉक काफ़ी ज़्यादा रिटर्न दे चुका होता है, ठीक है। आपको इनिशियल स्टेज में आपको पकड़ना होता है, जब नींव लगती है ना किसी चीज़ घर बनाते हैं नींव लगती है, वहाँ आपको किसी शेयर को पकड़ना होता है, ठीक है। जैसे Avt natural है, पंद्रह सौ करोड़ के करीब मार्केट कैप है। अगर आप यहाँ इसकी कुछ क्वांटिटी उठा लेते हो, दस हज़ार की जैसे सौ क्वांटिटी उठा लिया आपने, नौ हज़ार चार सौ की जो भी चल रहा है प्राइस है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपने क्वांटिटी उठाई ना, अब वो शेयर आप दस बारह साल पड़े रहने दीजिए, दस हज़ार में आपका क्या जा रहा है, तो आप किसी को उधार पैसा देते हो वो खा के भाग जाता है, ठीक है। तो इससे अच्छा है ऐसे स्टॉक में आप इन्वेस्ट कर दे दस हज़ार, ठीक है, ये स्टॉक बहुत अच्छा है। अब बात कर देखिए, आप अब बात कर लेते देखिए इसके बहुत अब काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। आप यहाँ देखिए फाइनेंशियल ट्रेंड आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, प्रॉफिट भी बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके आ, ये जो टेक्निकल एनालिसिस की, तो ये वीकली चार्ट पैटर्न मैंने ऑन किया है, ठीक है। यानी कभी भी आप किसी भी स्टॉक में एंट्री करें तो उसके एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट हमेशा याद रखें, हमेशा देखिए, ठीक है। टेक्निकल एनालिसिस के अनुसार भी थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं ये भी काम आता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसने एक रेसिस्टेंस था, जो कि यहाँ भी एक रेसिस्टेंस था, यहाँ से तोड़ के वापस सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से एक बार आया सपोर्ट, फिर सपोर्ट दो बार, फिर सपोर्ट, फिर इसके बाद ये स्टॉक आपको वापस 90 के करीब आता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। वीकली चार्ट पैटर्न आप चाहे इसे डे वन में भी करोगे तो भी यही आपको चार्ट पैटर्न देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं। ये देख लीजिए सेम चार्ट पैटर्न आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप ये नब्बे रुपए के करीब ये शेयर आता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप नब्बे रुपए का आपके एंट्री पॉइंट बना के रखिए, ठीक है। अगर आपने बाय कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर ज़्यादा हाई प्राइस पे बाय कर रखा है थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर लीजिए, वो भी नब्बे रुपये के नीचे आएगा, यहाँ पे नब्बे रुपये के करीब उस टाइम आप एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। और होल्ड की बात है तो कम से कम पाँच से दस साल दीजिए इस स्टॉक को। ऐसा करिए ना, आप जो पैसा किसी और को देते हैं ना, मतलब ऐसे हेल्प करने के लिए दस पंद्रह हज़ार रुपये, वो खा के भाग जाता है, वापस नहीं देता है, वो पैसा इसमें डाल दीजिए, ऐसा कर लीजिए, ठीक है। अब बात करते हैं इसके रिजल्ट की, तो देखिए दिसंबर क्वार्टर के अभी कोई अपडेट नहीं आई है इस कंपनी की तरफ से रिजल्ट की, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। नया चैनल है और भी अच्छे अच्छे वीडियो लेके आएंगे। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.